Hello students, welcome. So CMA Foundation December 2024 का जो अटेम्प्ट है, अगर आप देखें तो अभी आपके पास मेरे हिसाब से दो से ढाई महीने का समय बचा है, जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि सफिशिएंट है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। खासकर वो स्टूडेंट जो ये सोचते हैं कि CMA Foundation बहुत ही ज़्यादा आसान है, ऐसा भी नहीं है। आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी और आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए अब करते हैं मुद्दे की बात। तो मुद्दे की बात यह है कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके CMA Foundation के, ठीक है, जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है उसके बारे में। I hope आप सभी को इसके बारे में पता होगा कि जो आपका इंस्टीट्यूट है ICMAI, वो मॉडल क्वेश्चन पेपर्स लॉन्च करता है एग्जाम से पहले। तो ये जो मॉडल क्वेश्चन पेपर आप सामने देख रहे हैं, ये आपके दिसंबर 2024 एग्जाम अटेम्प्ट के लिए है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो सारे स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आपको तो डेफिनेटली ये अच्छे से देखना ही है, पूरा वीडियो देखना है। और आपके जो फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, ठीक है, जो एग्जाम दे रहे हैं दिसंबर 24 में, उनके साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे मॉडल क्वेश्चन पेपर। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपको क्या करना है, ठीक है, आपको अपने हाथ में एक कॉपी और एक पेन रखना है। जैसे जैसे हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है, मैं तो आंसर आपको एक्सप्लेन करूंगा ही, आपको भी खुद से साथ में कोशिश करते रहना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे जो सबसे पहला हमारा सवाल है वो है the determination of expenses for an accounting period is based on the concept of. किसी भी अकाउंटिंग पीरियड में, ठीक है, आप जब एक्सपेंस को डिटरमाइन करते हो, फॉर एग्जांपल 2024 में मेरा खर्चा कितना हुआ, मेरा खर्चा हुआ पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, तो ये जो आप डिटरमाइन कर रहे हो पाँच और दस हज़ार रुपये, इसके पीछे कौन सा अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है? क्या इसके पीछे ऑब्जेक्टिविटी है, क्या इसके पीछे आपका मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट है, क्या मैचिंग है, क्या पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट है? तो देखो, जो ऑब्जेक्टिविटी कॉन्सेप्ट होता है वो तो एकदम ही अलग हटके कॉन्सेप्ट है, उसका कोई रोल नहीं है। मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि जो मटेरियल आइटम्स हैं वो दिखाओ। मैचिंग कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि जो एक्सपेंस आप इस साल के पीएनएल में दिखाओगे वो वो होने चाहिए जो इस साल के रेवेन्यू को अर्न करने के लिए किए गए थे, ठीक है। और पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट बोलता है कि आपका जो अकाउंटिंग पीरियड है, या आप जब प्रॉफिट निकालोगे या जो भी कैलकुलेशन करोगे, वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए करना है। तो इन चारों में से अगर आप देखोगे तो जो सही जवाब है वो है आपका मैचिंग कॉन्सेप्ट, ठीक है। मैचिंग कॉन्सेप्ट बोलता है कि जो एक्सपेंसेस है वो उसी अकाउंटिंग पीरियड को बिलोंग करने चाहिए जिस अकाउंटिंग पीरियड में आपने उसे इनकर किया है, या फिर ये वो एक्सपेंसेस होने चाहिए जो सेल को जनरेट करने, उस साल की सेल को जनरेट करने के लिए किए गए। तो because of this matching concept only, ठीक है, आप एक्सपेंसेस दिखाते हो एक अकाउंटिंग पीरियड के अंदर। चलिए दूसरे सवाल की बात करते हैं, fixed assets and current assets are categorise as per the concept of. देखो आपने पढ़ा ही होगा कि, अ, जैसे machines, buildings, they are fixed assets जो लंबे समय के लिए बेनिफिट देते हैं। फिर आते हैं करंट एसेट्स, जैसे कि हो गया आपका कैश, बैंक बैलेंस, डेटर्स, ठीक है, ये वो होते हैं जो अप टू वन ईयर तक ही बेनिफिट देते हैं। नाउ किसने आपसे ये कहा कि आप असेट को फिक्स और करंट एसेट में कैटेगराइज करो, तो कोई तो अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट होगा। चलिए, सेपरेट एंटिटी कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि आपका बिजनेस एक सेपरेट है आपके ओनर से। गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट बोलता है कि आपका जो बिजनेस है वो एक फोरसेबल फ्यूचर तक चलेगा। कंसिस्टेंसी बोलता है कि जो भी कर रहे हो कंसिस्टेंटली करो, और टाइम पीरियड बोलता है कि एक टाइम पीरियड होना चाहिए। तो इन चारों में से जो सही जवाब है इसका वो है गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, क्योंकि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट बोलता है कि आपका बिजनेस एक लंबे समय तक चलेगा, तो अपने कुछ असेट्स को जो लंबे समय तक बेनिफिट देंगे, ठीक है, उसे आप फिक्स असेट्स कहिए, और वो असेट जो लिमिटेड समय के लिए बेनिफिट देते हैं उसे आप करंट असेट कहिए। तो सही जवाब है गोइंग कंसर्न। तीसरा सवाल, an expenditure is capital in nature when. देखो खर्चे जनरली दो तरह के होते हैं, एक जो कैपिटल नेचर के होते हैं, एक जो रेवेन्यू नेचर के होते हैं। ना रेवेन्यू नेचर के जो खर्चे होते हैं वो वो होते हैं जो आपको लिमिटेड समय के लिए ही बेनिफिट देते हैं। जैसे कि सैलरी आपने स्टाफ को पे करी तो एक महीने का ही बेनिफिट मिलेगा, अगले महीने फिर सैलरी देनी है। आपने रेंट पे किया, एक महीने का बेनिफिट मिलेगा। कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो आपको लंबे समय तक बेनिफिट देते हैं, जिसे हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं, ठीक है, जैसे कि मशीन को खरीदा, लैंड बिल्डिंग में इन्वेस्टमेंट किया, तो वो एक्सपेंडिचर जो आपको मोर देन वन ईयर के लिए benefit they they, those are capital expenditures. तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा एक्सपेंडिचर ऐसा है जो कैपिटल नेचर का है, वो कब कैपिटल नेचर का होगा। It is paid as interest on loan for the business, नहीं, आप लोन लेते हो, उस लोन पे जो इंटरेस्ट पे करते हो वो आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, कैपिटल नहीं। ये वो एक्सपेंडिचर है, it increases the quantity of fixed assets along with future benefit. ये इस एक्सपेंडिचर को करने से आपके जो फिक्स एसेट्स हैं उनकी क्वांटिटी बढ़ जाती है। यानी कि मेरे पास दो मशीन है, मैंने इसको इनकर किया, मेरे पास अब तीन मशीन हो गई, तो ये क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो करेक्ट आंसर is B, ठीक है। तीसरा क्यों नहीं है, the receiver of amount is going to treat it for the purchase of fixed asset, ठीक है, यानी कि आपने जिसको पेमेंट किया है, the receiver of the amount is going to treat it for the purchases of fixed asset. Okay, थोड़ा सा घुमा के इन्होंने दिया, रिसीवर ऑफ अमाउंट मतलब आप किसी को पेमेंट कर रहे हो और जिसको आप पेमेंट कर रहे हो वो उसको कैसे ट्रीट कर रहा है, for the purchases of fixed asset, वो उसको purchase of fixed asset treat कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आप परचेज नहीं, आप सेल कर रहे हो, सामने वाले के लिए परचेज है, ठीक है। None of the above, no. तो ये है सही answer, increases the quantity of fixed assets along with future economic benefits.
Life membership fees received by club, जब आप क्लब के जो मेंबर्स होते हैं, ठीक है, वो एक लाइफ मेंबरशिप फीस देते हैं। अब सिंपल सवाल, क्या लाइफ मेंबरशिप फीस एक बार दी जाती है या हर महीने हर साल दी जाती है? सर ये एक ही बार दी जाती है, इसलिए इसको लाइफ मेंबरशिप फीस बोलते हैं। तो ऐसी फीस जो वंस इन अ लाइफ आप रिसीव कर रहे हो वो आपका कैपिटल रिसिप्ट होता है, ना कि रेवेन्यू रिसिप्ट। ठीक है, चलिए, preliminary expenses incurred before the commencement of business is considered. ठीक है, बिजनेस के कमेंस होने से पहले आपने कुछ प्रिलिमिनरी नेचर के एक्सपेंसेस किए थे, तो वो कौन से एक्सपेंसेस है? क्या वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है? बिल्कुल नहीं, वो तो वो एक्सपेंडिचर होता है जो बिजनेस स्टैब्लिश होने के बाद आप डे टू डे बेसिस पे करते हो, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो बिजनेस स्टैब्लिश हो जाता है, मतलब जो लॉन्ग टर्म के लिए आपको बेनिफिट देता है। तो ये जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस हैं जिसमें जनरली आपके शेयर इशू एक्सपेंसेस आ जाते हैं, डॉक्यूमेंटेशन का खर्चा आ जाता है, ये आ जाते हैं डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की कैटेगरी में। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला देखते हैं, the debts written off as bad if recovered subsequently are. आपने बैड डेब्ट्स को, ठीक है, जो आपके बैड डेब्ट्स थे, सपोज करिए कि आपके यहाँ पे हंड्रेड रुपीज के बैड डेब्ट्स हुए, तो आप इसको क्या करोगे सर, इसको पीएनएल अकाउंट में ले जाएंगे और डेबिट करेंगे, है ना, PNL debit to bad debts. और कल को यही सौ रुपए के बैड डेब्ट्स जब रिकवर हो जाएंगे तो क्या करोगे, प्रॉफिट को बढ़ाओगे, है ना, रिकवरी हो रही है तो पीएनएल को क्या करोगे, क्रेडिट करोगे और बैड डेब्ट्स रिकवर्ड अकाउंट को डेबिट करोगे। So credit to bad debts recovered account wrong, credit to trade receivable account wrong. Just a second, the debts written off as bad if recovered subsequently are. तो जब हम बैड डेब्ट्स की रिकवरी करते हैं आ, तो हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है, ठीक है, वो क्रेडिट होगा और बैड डेब्ट्स रिकवर्ड जो होता है वो हम डेबिट करते हैं, है ना। देखो जब आपके बैड डेब्ट्स की रिकवरी होती है तो आपकी एंट्री जनरली ये होती है, कैश अकाउंट डेबिट, ठीक है, कैश अकाउंट, कैश या बैंक भी लिख सकते हो, let's say hundred rupees to bad debts recovered account, ठीक है। तो जब आप बैड डेब्ट्स की रिकवरी करते हो तो बैड डेब्ट्स रिकवर्ड अकाउंट को क्या करते हो आप, क्रेडिट कर रहे हो यहाँ पे, करेक्ट। तो वही आंसर है यहाँ पे कि credited to bad debts recovered account, ठीक है। चलिए, तो इसमें पीएनएल नहीं है, पीएनएल क्या होगा बाद में क्या होगा वो भी बता देता हूं। अब ये जो बैड डेब्ट्स रिकवर्ड अकाउंट है ये पीएनएल अकाउंट के थ्रू क्लोज होगा, है ना। तो एंट्री होगी bad debts recovered account debit, ये क्रेडिट है तो डेबिट होके क्लोज हो जाएगा, और आपका जो पीएनएल अकाउंट है आप उसे करोगे क्रेडिट सौ रुपए से, ठीक है। तो ये एंट्री है, दूसरी एंट्री, लेकिन उस एंट्री का यहाँ पे कोई रिसेम्बलेंस नहीं होगा, ठीक है। चलिए, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। If goods worth rupees सत्रह सौ पचास रुपए रिटर्न टू सप्लायर, आपने सत्रह सौ पचास रुपए के गुड्स यहाँ पे सप्लायर को वापस कर दिए, सप्लायर जिससे आपने परचेज किया होगा, तो ये क्या है फिर सर? ये हो गया मेरा परचेज रिटर्न। परचेज रिटर्न फायदा होता है नुकसान होता है? सर परचेज रिटर्न हमारा फायदा होता है क्योंकि हमने जो खर्चा किया था परचेज में वो रिटर्न करके कम हो जाएगा, फायदा है। तो यहाँ मैं पॉजिटिव साइन लगाता हूँ। Is wrongly entered in the sales return book as पंद्रह सौ सत्तर, आपने इसको सेल्स रिटर्न बुक में दिखा दिया, एक फायदे को परचेज रिटर्न को आप सेल्स रिटर्न बुक में ले गए, तो क्या हुआ होगा? आपकी sales return, sales return book बढ़ गई होगी पंद्रह सौ सत्तर से, मतलब सेल्स रिटर्न बढ़ गई होगी, तो सेल्स कम हो गई होगी, ओवरऑल नेट सेल तो कम हो गई, आपका रेवेन्यू कम हो गया, तो आपने अपना नुकसान दिखा दिया है। तो अगर मैं बात करूं कि इसका क्या अफेक्ट आएगा, ध्यान से देखना, आपके ग्रॉस प्रॉफिट या नेट प्रॉफिट पे, उस पे फोकस करना। तो देखो आपने परचेज रिटर्न को, परचेज रिटर्न क्या करता है, प्रॉफिट को बढ़ाता है, लेकिन आपने क्या किया, दिखाया ही नहीं, तो प्रॉफिट आपका सत्रह सौ पंद्रह पचास रुपए से कम हो गया, और फिर आपने उसको सेल्स रिटर्न में दिखा दिया पंद्रह सौ सत्तर रुपए को, तो आपने अपने प्रॉफिट को और गिरा दिया, तो प्लस पंद्रह सौ सत्तर, तो थ्री थ्री टू जीरो से आपका प्रॉफिट यहाँ पे गिर जाएगा। सवाल है कौन सा प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट या net profit? Purchase sale return कहाँ आता है, ट्रेडिंग अकाउंट में आता है, जीपी से पहले आता है, तो gross profit will decrease by three three two zero, कहाँ गया, ये रहा डी पॉइंट, ठीक है। So correct answer is D. Which of the following errors affect the agreement of a trial balance? इसमें से कौन सा ऐसा एरर है जो ट्रायल बैलेंस को अग्री नहीं होने देता है, मतलब मैच नहीं होने देता है? सो, इसका जो करेक्ट आंसर है, एक मिनट, अफेक्ट द एग्रीमेंट, ठीक है, compensating errors, compensating errors trial balance को मैच करवा देते हैं। एरर ऑफ प्रिंसिपल, इसकी वजह से भी ट्रायल बैलेंस मैच होता है। Wrong totalling of subsidiary book, अगर आप सब्सिडरी बुक का टोटल गलत करोगे तो क्या होगा? चलो इसका मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। तो हम्म, तो सपोज करिए कि आपकी सब्सिडरी बुक है, सेल्स, सेल्स बुक है, सेल्स सब्सिडरी बुक होती है, ठीक है, यहाँ पे पाँच सौ है, यहाँ पे चार सौ है, तो टोटल नौ सौ होना चाहिए, आपने हज़ार किया, तो इससे क्या होगा, सब्सिडरी बुक का टोटल कहाँ, सेल्स बुक सब्सिडरी बुक है, इसका टोटल कहाँ जाएगा, सेल्स अकाउंट में। सेल्स अकाउंट क्रेडिट कितने से होगा, हज़ार से। लेकिन जो डेटर्स हैं आपके कस्टमर जिनको क्रेडिट सेल की थी, उनके अकाउंट को तो आप पाँच सौ और चार सौ से डेबिट कर रहे हो ना, तो डेबिट अफेक्ट नौ सौ का है, क्रेडिट अफेक्ट हज़ार का है, ट्रायल बैलेंस कभी मैच नहीं होने वाला। तो सही जवाब है wrong totalling of subsidiary book. Debit balance as per bank, bank passbook mean, आपकी जो बैंक पासबुक है इसमें जब क्रेडिट बैलेंस होता है तो फेवरेबल होता है, डेबिट बैलेंस अनफेवरेबल होता है। तो डेबिट बैलेंस क्या होता है, अनफेवरेबल, अनफेवरेबल का मतलब होता है ओवरड्राफ्ट, ठीक है, तो bank overdraft is the correct answer.
ओरिजिनल कॉस्ट is rupees एक लाख पचास हजार, कोई मशीन होगी। रेसिडुअल वैल्यू दस हजार है। Depreciation for third year at the rate of ten percent per annum under W D V method. तो डब्ल्यू डी मेथड में आपको जो रेट दिया गया है दस परसेंट, ये रेट निकालते वक्त जो रेसिडुअल वैल्यू है that is already considered. तो सीधे सीधे आप एक लाख पचास हज़ार पे पहले साल का दस परसेंट माइनस करो, फिर दूसरे साल का दस परसेंट माइनस करो, तो तीसरे साल का जो दस परसेंट है वो आ रहा है बारह हज़ार एक सौ पचास। तो करेक्ट आंसर है बी। ठीक है, I hope यहाँ तक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, तो देखिए जैसे हम यहाँ पे मॉडल क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं, I hope आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ रहा है। I am trying कि मैं साथ में क्वेश्चन भी कॉन्सेप्ट भी कराऊं, बट अगर कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत है तो आप ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी का जो ओ टी टी कोर्स है CMA Foundation का, जो कि सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये में मिलता है, आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, आ, उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारहवां नंबर। तो provision for discount allowed on outstanding debtors balances should be calculated at an appropriate rate on. आपको बताना है जो प्रोविजन फॉर डिस्काउंट अलाउड होता है डेटर्स पे, है ना, वो किस पे कैलकुलेट किया जाता है। तो वो कैलकुलेट किया जाता है आपके डेटर्स के बैलेंस में, है ना, माइनस अगर कुछ बैड डेब्ट्स है तो वो माइनस कर दो। ठीक है, लेकिन एक और इसमें चीजें अभी दिखाता हूँ। पहला ऑप्शन क्या है, टोटल डेटर्स। ठीक है, दूसरा ऑप्शन क्या है, total debtors net of any bad debts written off. तीसरा है total debtors less total creditors, हो ही नहीं सकता। लास्ट है total debtors net of any bad debts written off and after deducting the cumulative amount of any provision for doubtful debt. This is the correct answer. ठीक है, तो जब आप प्रोविजन फॉर डिस्काउंट अलाउड निकालते हो तो अपने डेटर्स के अमाउंट में से, इसका मैं आपको एक न्यूमेरिकल एग्जांपल देता हूं। तो सपोज करो कि आपके जो डेटर्स हैं वो हजार रुपए के हैं, ठीक है, आपके बैड डेट्स हो गए सौ रुपए के, तो हजार रुपए से आपको हजार रुपए लेने थे, अब सौ रुपए तो बैड डेप्ट हो गया, तो वो तो मिलने से रहा, तो अब प्रोविजन कितने के लिए बनाओगे आप, लेट से नौ सौ रुपए पे। नौ सौ रुपए पे अब आपको प्रोविजन बनाना पड़ेगा क्योंकि सौ तो मिलना ही नहीं है ना, तो उसके लिए क्यों प्रोविजन बनाओगे। फिर आपको ये पता चला कि जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स है, मतलब नौ सौ में से आपको लगता है कि छः सौ रुपये के, छः सौ नहीं दो सौ रुपये के डेटर्स ऐसे हैं जो शायद पैसा ना देंगे, तो माइनस दो सौ कर दिया। तो अब पैसा कौन देगा, सात सौ रुपये का आपको श्योर है ना ये सात सौ रुपये आपको मिलेंगे। तो जब आप डिस्काउंट अलाउड का प्रोविजन बनाओगे तो इसी पे तो बनाओगे ना, जो पैसा देगा उसी को तो डिस्काउंट दोगे। ठीक है, तो correct answer is D. Okay, चलिए, accumulated depreciation is an example of straight forward है, लाइबिलिटी होती है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। अगला देखते हैं, purchase price of machine is eight lakh ninety thousand rupees. एक मशीन है जिसकी परचेज प्राइस है आठ लाख नब्बे हजार रुपए। फ्रेट और कार्टेज कितना है, सात हजार, तो ये ऐड हो जाएगा असेट की कॉस्ट में। इंस्टॉलेशन कितना है, तीस हजार, ये भी ऐड हो जाएगा।
तो नौ लाख सत्ताईस हजार रुपये हो गया। इंश्योरेंस चार्जेस कितने हैं, बीस हजार, रेसिडुअल वैल्यू है चालीस हजार, एस्टिमेटेड लाइफ है पांच साल। Calculate the amount of annual depreciation under straight line method. तो इस सवाल में देखो स्ट्रेट लाइन मेथड बहुत ही आसान होता है, है ना। असेट की जो कॉस्ट है उसमें से रेसिडुअल वैल्यू माइनस करके असेट की जो लाइफ है उसे डिवाइड करो। अब सवाल यह है कि असेट की जो कॉस्ट है वो क्या है, तो असेट की कॉस्ट में क्या क्या आ जाएगा, परचेस प्राइस आठ लाख नब्बे हजार, फ्रेट सात हजार, इंस्टॉलेशन चार्जेस तीस हजार, इंश्योरेंस चार्जेस मत लेना, ठीक है। Insurance charges generally recurring nature के एक्सपेंसेस होते हैं, ये पीएनएल अकाउंट में जाएगा, यहाँ पे नहीं आएगा। तो नौ लाख सत्ताईस हजार की कॉस्ट हो गई, माइनस रेसिडुअल वैल्यू चालीस हजार, ठीक है, divided by life five years, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका one seven seven four hundred, ये है आपका डेप्रिसिएशन हर साल का। Trial balance is used to check the accuracy of, trial balance किसकी एक्यूरेसी चेक करता है? बैलेंस शीट की सवाल ही नहीं होता, लेजर अकाउंट की हो सकता है, कैश फ्लो की सवाल ही नहीं होता, इनकम स्टेट बैलेंसेस की नहीं, लेजर अकाउंट बैलेंसेस, ठीक है। ट्रायल बैलेंस बनता ही लेजर अकाउंट बनाने के बाद है, ठीक है। Depreciation refers to the process of asset valuation, no. Allocation of cost of asset over the period of its life, absolutely correct. Depreciation होता क्या है? डेप्रिसिएशन का मतलब होता है कि एसेट की जो कॉस्ट है आप उसको असेट की लाइफ के ऊपर बांट रहे हो, ठीक है। तो दिस इज करेक्ट बी वाला पार्ट, ठीक है। उसके बाद है which of these is are recurring indirect expenses. Simple भाषा में इसमें से कौन सा खर्चा ऐसा है जो रिकरिंग नेचर का है, यानी कि जो बार बार होता है, और इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, मतलब ये डायरेक्टली परचेज से रिलेटेड से नहीं है, ये आपके बिजनेस के इनडायरेक्ट खर्चे हैं जो कि पीएनएल अकाउंट में जाते हैं, ना कि ट्रेडिंग अकाउंट में। ट्रांजिट इंश्योरेंस एंड फ्रेट, ये डायरेक्ट एक्सपेंस होता है। ऑक्ट्राई डायरेक्ट एक्सपेंस होता है। लोडिंग अनलोडिंग डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, ठीक है। और गोडाउन का रेंट एंड इंश्योरेंस, तो गोडाउन का रेंट और इंश्योरेंस हम तब देते हैं जब गुड्स हमारी फैक्ट्री में आ जाते हैं, मतलब डायरेक्ट एक्सपेंस इनकर हो गए, गुड्स आ गए फैक्ट्री में, अब जो रेंट इंश्योरेंस आप करोगे, ठीक है, वो सब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं। तो ये है आपका सही जवाब, ठीक है, indirect expense. Goods of the invoice value of rupees दो लाख चालीस हजार sent out to consignee at twenty percent profit on cost, the loading amount. अच्छा, लोडिंग क्या होता है? लोडिंग का मतलब होता है बेसिकली प्रॉफिट जो इनवॉइस वैल्यू के अंदर इंक्लूडेड होता है, है ना। तो यहाँ पे इनवॉइस वैल्यू दे रखी है दो लाख चालीस हजार और देखो ये है कंजाइनर, ये है कंजाइनी। कंजाइनर ने कंजाइनी को दो लाख चालीस हजार के गुड्स भेज दिए, और इसमें प्रॉफिट भी ऐड करके भेजा है जिसको लोडिंग कहते हैं, ठीक है। कितना है? 20% प्रॉफिट। अब प्रॉफिट किस पे है? कॉस्ट पे। कॉस्ट तो मेरे को पता ही नहीं है, मुझे तो इनवॉइस प्राइस पता है। तो कॉस्ट प्लस प्रॉफिट होता है इनवॉइस प्राइस, है ना। कॉस्ट पता नहीं है, इनवॉइस प्राइस पता है 2,40,000, ठीक है। प्रॉफिट कितना है? 20% ऑन कॉस्ट, यानी कि 0.20 ऑफ एक्स, खत्म, इक्वेशन सॉल्व कर दो। तो 2,40,000 डिवाइडेड बाय 1.2, तो एक्स यानी कि कॉस्ट आ गई आपकी 2 लाख, तो कॉस्ट और इनवॉइस प्राइस का डिफरेंस 40,000 का प्रॉफिट। तो करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे ए। ओके, चलिए अब proforma invoice is sent by, proforma invoice कौन किसको भेजता है? कंसाइनी कंसाइनर को भेजता है। प्रोफॉर्मा इनवॉइस होता क्या है? एक ऐसा इनवॉइस है, it's, it's a just like invoice, final invoice तो नहीं बोल सकते, इनवॉइस जैसा होता है, ठीक है। तो ये कौन किसको भेजेगा? जिसको पैसे लेने हैं वो या जिसको पैसे देने हैं? सर इनवॉइस तो वो भेजता है जिसको पैसे लेने हैं। तो कंसाइनमेंट में किसको पैसे लेने होते हैं? कंसाइनी को। कंसाइनी को कंसाइनर से पैसे लेने होते हैं, तो consignee to consignor proforma invoice भेजा जाता है। इसके बाद memorandum joint venture account is prepare. जो मेमोरेंडम जॉइंट वेंचर अकाउंट होता है इज प्रिपेयर्ड, कब प्रिपेयर करते हैं? When separate set of book is maintain, जब दोनों को वेंचर या तीनों को वेंचर अपने सेपरेट सेट ऑफ बुक्स करते हैं तब बनाते हैं, बिल्कुल भी नहीं, तब तो जॉइंट बैंक अकाउंट बनता है, ज्यादा important. When each co venture keeps record of all the transaction himself, जब हर एक को वेंचर अपने पास सारे ट्रांजैक्शंस का हिसाब किताब रखता है, या when each co venture keeps records of their own joint venture transaction, या नन ऑफ दिस। तो आंसर या तो बी है या तो सी है। तो देखो मेमोरेंडम जॉइंट वेंचर तब बनाया जाता है, ठीक है, जिसके अंदर बेसिकली हम प्रॉफिट लॉस निकालते हैं जॉइंट वेंचर का, जब हर एक को वेंचर सिर्फ और सिर्फ अपने ही जॉइंट वेंचर ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता है, ठीक है। चलिए अगला, when notary public notes the bill, when the notary public notes the bill it is called dash, accepting, noting, discounting, none of the above. तो जवाब है इसका नोटिंग, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, X sold goods to Y, X ने वाई को गुड्स बेचे हैं कितने? तीस, तीस लाख तो नहीं है, तीन लाख होना चाहिए, ठीक है, तीन लाख रुपए के, कॉमा गलत लग गया है। एक्स ने वाई को गुड्स बेचे हैं यहाँ पे तीन लाख रुपए के। Half of the amount will be received in cash and the balance through a bill receivable. For what amount X should draw bill. तो सीधे सीधे इसका जो आधा है डेढ़ लाख, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इतने रुपए का बिल ड्रॉ करेगा, क्योंकि बाकी आधा तो आपको कैश में मिल गया, उसके लिए क्यों बिल ड्रॉ करना है, है ना। बिल तो उसके लिए ड्रॉ करते हैं जो क्रेडिट में सेल होती है। ओके।
चलिए अगला देखते हैं। P sends out goods costing rupees 3 lakh to Y, ठीक है, P ने Y को गुड्स भेजे हैं जिसकी कॉस्टिंग लागत है 3 लाख एट कॉस्ट प्लस 25%, ठीक है, कॉस्ट पे आपने 25% ऐड करके, ये कॉस्ट है, Y को जब भेजा तो उस पर 25% ऐड कर दिया। कंजाइनर के एक्सपेंसेस कितने हैं, 5,000, 1/10 of the goods for lost in transit, ठीक है, इंश्योरेंस क्लेम रिसीव 3,000 रुपए, net loss on account of abnormal losses, आपको बताना है कि यहाँ पे आपका कितना नुकसान हुआ है एबनॉर्मल लॉस में, ठीक है। तो देखो एबनॉर्मल लॉस क्या है यहाँ पे, ये लॉस्ट इन ट्रांजिट। अब कितने गुड्स लॉस्ट इन ट्रांजिट हुए, 1/10, 1/10 के गुड्स आपके लॉस्ट इन ट्रांजिट है, पर किसका 1/10 निकालोगे? तो ये देखो आपने जो गुड्स भेजे थे, ध्यान से सुना, उसकी लागत कितनी है, कॉस्ट कितनी है, 3 लाख, और फिर आपने इसमें प्रॉफिट ऐड किया उसको तो छोड़ दो। कंजाइनर के खर्चे कितने हैं, 5,000, तो 3 लाख 5,000 का खर्चा करके कंजाइनर ने कंजाइनी को गुड्स भेजे, उसका 1/10 है ना, उसका 1/10 यानी कि 30,500 रुपए के गुड्स क्या हो गए आपके, लॉस्ट इन ट्रांजिट हो गए, ठीक है, जिसमें से 3,000 रुपए आपको वापस मिल गया, तो नेट लॉस कितना हुआ, इंश्योरेंस क्लेम मिला ना 27,500। तो answer A is the correct answer. आ गया समझ में? चलिए इसके बाद अगला देखते हैं। Del credere commission is allowed to cover. Del credere commission क्यों देते हो आप सर? डेल क्रेडर कमीशन इसलिए देते हैं हम कंजाइनी को ताकि वो क्या कर सके, नॉर्मल लॉस को कवर सके, एबनॉर्मल लॉस को, या loss due to bad debts. The correct answer is loss due to bad debts. Bad debts का जो भी नुकसान होगा वो कंजाइनी ही झेलेगा। अगर हाँ है, ऐसा है, तो आप उसको डेल क्रेडर कमीशन यहाँ पे देते हो, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। Kuntal draws a bill on Shyam for rupees 3000। Kuntal ने एक बिल ड्रॉ किया है श्याम के ऊपर 3000 रुपए का। कुंटल ने इसे एंडोर्स कर दिया राम को, क्योंकि कुंटल को राम को पेमेंट करनी थी, तो उसने राम को बोला कि ये लो बिल जो मैंने श्याम को दिया हुआ है 3000 रुपए का, ड्यू डेट पे श्याम तुमको 3000 दे देगा। Ram endorse it to Rahim. Rahim ने, सॉरी, राम ने इस बिल को रहीम को दिया क्योंकि उसको रहीम को पेमेंट करना था। The pay of the bill will be, आपको बताना है कि ये चार पार्टीज हैं, कुंटल, चार, हाँ, कुंटल, श्याम, राम एंड रहीम, इसमें से पे ऑफ the bill क्या, कौन होगा? तो देखो पेयर और पेई, पेयर वो होता है जो पैसा देता है, पेई वो होता है जिसको ड्यू डेट पे पैसा मिलेगा। तो ड्यू डेट पे कौन, किसको पैसा मिलने वाला है? जिसके पास बिल होगा, और बिल किसके पास है? रहीम के पास। तो सही जवाब है डी, यानी कि रहीम।
ठीक है, चलिए इसके बाद अगला देखते हैं। On first August 2023 X draws a bill on Y for 30 days. X ने Y के ऊपर 30 दिन का एक बिल ड्रॉ किया। After sight the date of acceptance is 8 August 23, the due date of the bill will be. तो देखो यहाँ पे बिल कितना है, 30 दिन का है। After sight date of acceptance क्या है, बिल कब एक्सेप्ट हुआ हुआ है आपका, 8 अगस्त 2023 को ये बिल एक्सेप्ट हुआ है ना। तो देखो इसका मतलब ये होता है आफ्टर साइट का मतलब कि जिस दिन बिल एक्सेप्ट होता है, है ना, आफ्टर साइट मतलब जिस दिन उसने बिल देख लिया, जिसको आपने बिल दिया है ड्रॉई को, उस दिन के बाद उस दिन से डेज को ऐड किया जाता है। तो 30 दिन का बिल है तो यहाँ पे आप 30 दिन ऐड करोगे, ठीक है। तो 8 अगस्त में अगर मैं 30 दिन ऐड करूं, अगस्त का महीना है, अगस्त में कितने होते हैं, इकतीस दिन होते हैं, है ना। तो 9 और 10 अगस्त दो दिन ये हो गए, then 20 30 ये, तो ये हो गए आपके 22 और 23 दिन, ठीक है, 7 दिन और, तो 7, 3 दिन ग्रेस के, 8 9 10, तो करेक्ट आंसर होगा इसका 10 सितंबर 2023। ठीक है, क्या किया मैंने, 8 अगस्त में मैंने 30 दिन ऐड कर दिए, तो 7 अगस्त हो गया क्योंकि 31 का महीना है, है ना, 7 अगस्त हो गया, और फिर मैंने 3 दिन ग्रेस के ऐड कर दिए, तो माफ कीजिए अगस्त नहीं सितंबर, तो ये हो गया 10 सितंबर। आ गया समझ में। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, a company wishes to earn a 20% profit margin on selling price. Company क्या चाहती है कि उसे सेलिंग प्राइस पे 20% का प्रॉफिट मार्जिन हो। Which of the following is the profit markup upon cost. मतलब ये है कि अगर सेल्स पे 20% है तो कॉस्ट पे कितना होगा, करेक्ट आंसर है 25%। कैसे बता देता हूं, cost plus profit is equals to sale होता है, है ना। अभी ये ट्वेंटी, अभी मैं कहता हूं सपोज करो कि सेल्स 100 है, प्रॉफिट कितना है सेल पे 20%, तो 20 रुपए हो गया, तो कॉस्ट कितनी हो गई 80 रुपए। अब मैं पूछ रहा हूं कि प्रॉफिट कॉस्ट पे कितना है, तो 20 बटा अस्सी इंटू सौ, है ना, तो 20 बटा अस्सी इंटू सौ कितना आ रहा है 25%। तो मार्कअप यानी कि कॉस्ट पे कितना हो गया ये 25%। आ गया समझ में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। So depreciation appearing in the trial balance should be. अच्छा, अगर डेप्रिसिएशन ट्रायल बैलेंस में अपीयर हो रहा है, मतलब ट्रायल बैलेंस में दिख रहा है, तो उसका क्या एडजस्टमेंट होता है? बहुत सिंपल है, आप उसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट कर दोगे और बैलेंस शीट में जिस असेट के ऊपर डेप्रिसिएशन लग रहा है उसकी कॉस्ट में से माइनस करोगे। So debit to P and L account बिल्कुल सही है, reduce from related asset in the balance sheet बिल्कुल सही है। सो ए और सी राइट आंसर है, यानी कि both A and C. So D is the correct answer. Shown as liability in the balance sheet बिल्कुल भी नहीं।
Now next है, based on which of the following concept is share capital account is shown on the liability side of balance sheet. आप बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड पे शेयर कैपिटल अकाउंट दिखाते हैं तो कौन सा ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसने आपको ये बोला है कि जो ओनर का पैसा है जिसे आप कैपिटल बोलते हो उसे आप इधर बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड दिखाओ। तो इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट यही बताता है कि बिजनेस अलग है और बिजनेस का जो ओनर है वो अलग है, और जो आप बुक्स बनाते हो, जो बैलेंस शीट बनाते हो, जो कुछ भी करते हो अकाउंटिंग के अंदर, वो बिजनेस के पर्सपेक्टिव से करते हो, ठीक है। तो अगर बिजनेस ने ओनर से कुछ पैसा लिया है तो वो उसकी लायबिलिटी है, क्योंकि उसे वो बाद में वापस करना पड़ेगा। क्वेश्चन 29 एक न्यूमेरिकल है। Consider the following data and identify the amount which will be deducted from sundry debtors in the balance sheet. तो इसमें से कौन सा आइटम बैलेंस शीट में सन्ड्री डेटर्स में से हम डिडक्ट करेंगे? तो बैड डेब्ट्स करेंगे माइनस, हाँ सर बिल्कुल करेंगे, लेकिन ये बैड डेब्ट्स ट्रायल बैलेंस के हैं, तो अगर ये ट्रायल बैलेंस के बैड डेब्ट्स हैं तो ये ऑलरेडी माइनस हो चुके होंगे। आपने जब एंट्री करी होगी bad debts account debit to sundry debtors account, है ना, तो सन्ड्री डेटर्स को तो ऑलरेडी कम कर दिया ना, तो दोबारा क्यों करोगे, तो ये नहीं आएगा, ठीक है। प्रोविजन कितना है ओल्ड आपका 2000, और इस साल कितना प्रोविजन बना है 800, तो इस साल आपने जो नया प्रोविजन बनाया है सिर्फ यही अमाउंट आपकी बैलेंस शीट में डेटर्स को कम करेगा। So correct answer is B, 800 rupees. Organise the order of process of final accounting. तो जब आप फाइनल अकाउंटिंग करते हैं तो किस ऑर्डर में चीजें बनाई जाती हैं? क्या सबसे पहले फाइनल अकाउंट बनता है? बिल्कुल भी नहीं। क्या सबसे पहले लेजर बनता है? बिल्कुल भी नहीं। क्या सबसे पहले लेजर, अ, जर्नल बनता है? जी हाँ। उसके बाद लेजर बनता है? जी हाँ। उसके बाद फाइनल अकाउंट्स बनते हैं? जी हाँ। So correct answer is C. Next 31, a profit and loss appropriation account is use. हम पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट क्यों बनाते हैं sir? Profit and loss appropriation account का पर्पस होता है कि जो भी हमारा फाइनल नेट प्रॉफिट आया उसे अप्रोप्रिएट कर सके, उसे बांट सके। तो ये इसलिए बनता है to divide the profit and loss between the owners of the company, this is correct. To show an ideal profit, ideal profit जैसी कोई चीज नहीं होती, जो भी प्रॉफिट आया है वही आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है, ऐसा कोई अकाउंट नहीं है जो आइडियल प्रॉफिट आपको निकाल के दिखा सके, ठीक है। To compare the PNL of the company with other companies, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो A is the correct answer, ताकि जो भी प्रॉफिट है, क्योंकि प्रॉफिट किसका होता है, ओनर का होता है, तो उस प्रॉफिट को ओनर्स को बांटा जा सके, कैसे बांट रहे हैं वो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में हम प्रेजेंट करते हैं। नाउ उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 32, the capital of a non profit organisation is known as. जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनकी जो कैपिटल है उसे कैपिटल फंड के नाम से जाना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है B, accumulated fund slash capital fund. Any donation receipt for a specific purpose, अगर आप स्पेसिफिक पर्पस के लिए किसी से डोनेशन ले रहे हैं तो ये कहलाता है आपका सी, लायबिलिटी। आप इसे बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड पे दिखाएंगे। ओके, The balance of petty cash is, अब पेटी कैश क्या होता है सर? पेटी कैश असेट होता है और असेट अकाउंट का जो बैलेंस होगा वो क्या होगा? असेट ही होगा, है ना। तो correct answer is an asset. Okay, next, the manufacturing account is prepared. हम मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट क्यों बनाते हैं? अच्छा, हम ट्रेडिंग अकाउंट क्यों बनाते हैं? ताकि उसके अंदर हमने जो गुड्स बेचे हैं, जो गुड्स खरीदे थे, उसका दिखा सकें, कितना खरीदा, कितना बेचा, एटसेट्रा। मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट कौन बनाता है? मैन्युफैक्चरर बनाता है, और वो इसलिए बनाता है ताकि उसने जो गुड्स मैन्युफैक्चर किए हैं उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को दिखा सके, ठीक है। So manufacturing account is prepared to ascertain the profit और लॉस, नहीं। To show the sale proceeds from the goods produce, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जो सेल प्रोसीड्स है वो ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाया जाता है। To ascertain the cost of manufacture goods, जी हाँ, एकदम सही। ना उसके बाद नेक्स्ट है हमारा closing stock appearing in the trial balance is shown in. अगर क्लोजिंग स्टॉक देखो, अगर क्लोजिंग स्टॉक नीचे नोट्स में लिखा है एडिशनल इंफॉर्मेशन में, तब फिर आप उसको ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाते हो और बैलेंस शीट में दिखाते हो। लेकिन अगर closing stock balance trial balance में अपीयर कर रहा है, इसका मतलब है कि वो परचेसेस में से ऑलरेडी माइनस हो चुका है, तो आपको वापस से ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाने की कोई जरूरत नहीं है, आप उसे सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट में ही दिखा के रखोगे। ये पॉइंट जरूर से ध्यान रखिएगा। Opportunity cost is the best example of sunk cost, नहीं। स्टैंडर्ड कॉस्ट नहीं। अच्छा, संक कॉस्ट तो वो होती है जो पास्ट में इनकर करती है, जो कॉस्ट डूब गई, इररिलेवेंट, है ना। स्टैंडर्ड कॉस्ट, स्टैंडर्ड कॉस्ट होती है कि किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए कितना पैसा लगना चाहिए था। रिलेवेंट कॉस्ट जो कि डिसीजन मेकिंग के लिए रिलेवेंट होती है। क्या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट किसी भी डिसीजन के लिए रिलेवेंट होती है? जी हाँ। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है आपकी? रिलेवेंट कॉस्ट है, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट कॉस्ट है जो डिसीजन मेकिंग में यूज करी जाती है। चलिए अगला देखते हैं question number 38, variable cost are fix. अब ये क्या बोल दिया, वेरिएबल कॉस्ट फिक्स थोड़ी ना होती, वेरिएबल कॉस्ट तो वेरिएबल होती है, नहीं, वेरिएबल कॉस्ट जो पर यूनिट होती है वो फिक्स होती है, जैसे कि direct material, direct labour, direct expenses, okay, आपके जो वेरिएबल ओवरहेड्स होते हैं ये पर यूनिट में फिक्स होते हैं। तो variable cost are fix per unit, ठीक है। तो टोटल में अगर आप देखोगे तो वेरिएबल कॉस्ट चेंज होगी, लेकिन पर यूनिट वो सेम होती है। Which cost system description applies to the manufacture of 20 engraved doors for the new club house at a golf course, ठीक है। तो गोल्फ कोर्स में एक नया क्लब हाउस बन रहा है जिसके लिए आप 20 एनग्रेव्ड डोर्स, 20 डोर जो बिल्कुल एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, आप वो बना रहे हो। तो कौन सा कॉस्ट सिस्टम यहाँ पे लगाओगे? कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग लगाओगे, प्रोसेस कॉस्टिंग लगाओगे, बैच कॉस्टिंग लगाओगे या सर्विस कॉस्टिंग? तो इसका जो सही जवाब है, जस्ट अ सेकेंड, वो है आपका बैच कॉस्टिंग, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो 20 एनग्रेव्ड डोर्स हैं बिल्कुल एक जैसे डोर है, तो आप उसे एक बैच में ही प्रोड्यूस करोगे।
Process cost is very much applicable in, process cost कहाँ पे एप्लीकेबल है? कंस्ट्रक्शन में बिल्कुल नहीं, यहाँ तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग लगता है। एयरलाइन कंपनी नहीं, फार्मास्यूटिकल जी हाँ। तो जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं जो मेडिसिन बनाती हैं, ठीक है, मेडिसिन जो बनते हैं वो उसके ऊपर आप प्रोसेस कॉस्टिंग लगाते हो। Okay, now which of the following item is excluded from cost account. इसमें से कौन सा ऐसा आइटम है जो कॉस्ट अकाउंट में नहीं आता? इनकम टैक्स कभी देखा है कॉस्टिंग में? नहीं। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर नहीं, कैश नहीं। ये सभी के सभी प्योरली फाइनेंशियल आइटम्स है। कौन से आइटम्स है? फाइनेंशियल आइटम्स है, और फाइनेंशियल आइटम्स को हम कॉस्ट अकाउंट में नहीं दिखाते। तो इसका सही जवाब है D, all of these. What cost will be payable even if company is close. अगर कंपनी बंद हो जाती है तो कौन सी कॉस्ट है जो आपको पे करनी ही पड़ती है, ठीक है। तो cost of shutdown, cost of historical record, cost of sunk imputed cost नहीं, कॉस्ट ऑफ शटडाउन। देखो अगर आपकी कंपनी बंद हो गई तो जो शटडाउन कॉस्ट होती है जनरली इसके अंदर फिक्स कॉस्ट होती है। जैसे कि सपोज करो कि आप, आज आपने कंपनी बंद कर दी, लेकिन आपका रेंट एग्रीमेंट अगले तीन महीने तक है, तो तीन महीने तक एग्रीमेंट तो देना पड़ेगा, ठीक, एग्रीमेंट सॉरी तीन महीने तक कॉस्ट तो देनी पड़ेगी, रेंट देना पड़ेगा, तो वो शटडाउन कॉस्ट हो गई, ठीक है। तो शटडाउन कॉस्ट का मतलब होता है कि शटडाउन यानी कि बंद करने पे जो कॉस्ट आपकी इनकर होगी। तो जब भी आप कोई कंपनी क्लोज होती है तो शटडाउन कॉस्ट तो ऑब्वियसली इनकर होगी, ठीक है। The main objective of cost accounting is, cost accounting का यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? To record day to day business transaction नहीं, to measure the managerial efficiency नहीं, to ascertain the true cost of product and service may be हो सकता है, लेकिन जो ऑप्शन डी है एक बार वो भी देख लेते हैं। So to determine the tender price बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है वो है option number C. Cost accounting का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि आप अपने प्रोडक्ट सर्विस की ट्रू कॉस्ट निकाल सको, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कॉस्ट रिडक्शन। ना कॉस्ट रिडक्शन का मतलब क्या होता है? कॉस्ट रिडक्शन का मतलब होता है कि आप अपने प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है उसको एक सिस्टमेटिक तरीके से धीरे धीरे रिड्यूस करते हो, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, धीरे धीरे रिड्यूस करते हो, तो ये नहीं कि आज किया उसके बाद दस साल तक नहीं करोगे, ठीक है। लॉन्ग टर्म नेचर होता है कॉस्ट रिडक्शन, ये नहीं कि आज किया अब नहीं करेंगे, okay, it's it's going to be there for the next one two three years, ठीक है। तो पहली चीज जो कॉस्ट रिडक्शन है वो एक लॉन्ग टर्म फेनोमेना होता है, ठीक है। और कॉस्ट रिडक्शन के अंदर हम क्या करते हैं, पहले तो हम कॉस्ट का स्टैंडर्ड सेट करते हैं कि सौ रुपए की कॉस्ट होनी चाहिए। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि हम इसे कितना और कम कर सकते हैं, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड्स को चैलेंज किया जाता है, ठीक है। तो कॉस्ट रिडक्शन कोई गलत बात नहीं होती, ध्यान रखना। आप सेम चीज को बनाने का और भी तरीके हैं, उसको यूज करके अपनी कॉस्ट को बचा सकते हो, वो आता है कॉस्ट रिडक्शन। तो क्वालिटी सफर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। It is carried out without compromising the quality, जैसे कि मैंने कहा, तो इसके तीनों ही सही आंसर है। So answer is D, all of the above.
The guidance and regulation by executive action of the cost of operating and undertaking is said to be, इसे कॉस्ट कंट्रोल कहते हैं। कॉस्ट कंट्रोल की एक तरह से डेफिनेशन है वो। Cost are classified into fixed cost, variable cost and semi variable cost. It is known as. देखो आप कॉस्ट को बहुत बहुत अलग अलग तरीके से क्लासीफाई कर सकते हो। उसमें से एक क्लासिफिकेशन होता है कॉस्ट का उसके बिहेवियर के बेसिस पे। फिक्स कॉस्ट का बिहेवियर होता है कि वो चेंज नहीं होती। वेरिएबल कॉस्ट का बिहेवियर होता है कि वो टोटल में चेंज हो जाती है। सेमी वेरिएबल कॉस्ट चेंज भी होती है और फिक्स भी होती है। तो जब आप कॉस्ट का क्लासिफिकेशन इस हिसाब से करते हो तो इसको हम बोलते हैं बिहेवियरल क्लासिफिकेशन। फंक्शनल क्लासिफिकेशन में प्रोडक्शन कॉस्ट हो गई है, नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट जैसे कि एडमिनिस्ट्रेशन, सेलिंग, वो सब आते हैं। एलिमेंट वाइज में मटेरियल, लेबर, ओवरहेड्स, इस तरह से बांटा जाता है, ठीक है। और कंट्रोलेबिलिटी के बेसिस पे controllable and uncontrollable cost. Which method of costing is use for determination of cost of printing? Printing industry में लगता है आपका बैच कॉस्टिंग, ठीक है, क्योंकि देखो जो प्रिंटिंग इंडस्ट्री है वो क्या करती है, प्रिंट्स बनाते हैं, ठीक है। तो जब वो प्रिंट करते हैं तो लेट्स से किसी की शादी का कार्ड प्रिंट करना है, है ना, तो ऐसा तो नहीं ना एक कार्ड प्रिंट होगा, 500, 600, 1000 कार्ड्स प्रिंट होते हैं, तो वहां पे बैचेस में प्रिंट किए जाते हैं, ठीक है। Statement showing breakup of cost is known as, so इसको कॉस्ट शीट बोलते हैं, जिसके अंदर आप कॉस्ट का ब्रेकअप दिखाते हो। आप कॉस्ट को डायरेक्ट मटेरियल कितना है, डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट यानी कि प्राइम कॉस्ट दिखाते हो, फिर उसके बाद उसमें ओवरहेड्स की कॉस्ट भी अलग से दिखाते हो, फैक्ट्री कॉस्ट होती है, फिर आप उसमें डब्ल्यू I P को एडजस्ट करते हो, ठीक है, फिर आप उसके बाद अपने फिनिश गुड्स के ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक को एडजस्ट करते हो तो सी ओ पी मिलता है, और फिर आप उसमें अपने नॉन प्रोडक्शन ओवरहेड्स एडजस्ट करते हो, कॉस्ट ऑफ सेल निकालते हो। तो पूरे कॉस्ट का बही खाता वहां पे दिखाया जाता है, इसे हम कहते हैं कॉस्ट शीट, ठीक है। Now second last question, what items are and part of cost account? इनमें से कौन सा ऐसा आइटम है जो कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट नहीं है? Cost of the product 100% ये तो है ही, है ना, कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर आता है। उसके बाद कंट्रोलिंग कॉस्ट, जी हाँ, कंट्रोलिंग भी कॉस्ट अकाउंटिंग का ही पार्ट है। प्लानिंग भी होती है कॉस्ट अकाउंट। प्रॉफिट शेयरिंग बिल्कुल नहीं, प्रॉफिट शेयरिंग फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पार्ट होता है, कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट नहीं होता। आपने कॉस्ट अकाउंटिंग में ना अभी देखा है ना भविष्य में कहीं देखोगे कि प्रॉफिट निकाल के बांटा जा रहा है, वो पीएनएल अकाउंट के अंदर होता है, ठीक है, या पीएनएल अप्रोप्रिएशन के अंदर। Batch costing is useful to determine maximum quantity of output, no. Minimum quantity of output, no. Economic batch quantity, correct. Profit of batches, no. तो बैच कॉस्टिंग जो है उसका देखो प्रॉफिट भी निकालते हो बैचेस का, बट बैच क्वांटिटी का ज्यादा यूज किया, सॉरी बैच कॉस्टिंग का ज्यादा इस्तेमाल किसमें होता है, इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी निकालने का। ये वो बैच क्वांटिटी होती है जिसको बनाने पर आपकी जो कॉस्ट होती है वो कम से कम इनकर होती है। तो ये थे आपके सारे के सारे पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके मॉडल क्वेश्चन पेपर जो दिसंबर 2024 के लिए एप्लीकेबल। अगर आप इनके कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे से करना चाहते हैं तो जैसे मैंने पहले बताया था, आप CMA Foundation का जो OTT course है, OTT course है किसका, ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी का, Okay, OTT course जो कि आपको सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये पर मंथ में मिलता है, आप इसे ले सकते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स को बहुत बहुत ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन पे जाएंगे तो लिंक मिलेगा, वहां से आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, सो अच्छे से पढ़िए इस पूरे मॉडल क्वेश्चन पेपर को, एक बार फिर से गो थ्रू करिए, सॉल्व करिए खुद से, and all the very best for the December 2024 attempt.